गुड मॉर्निंग बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग class 11 Geography जो आज आप सभी का बोर्ड एग्जाम है उसके कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, जो कि आज के बोर्ड एग्जाम में आने के ज्यादा से ज्यादा चांसेस हैं। तो वीडियो पे आप लोग अंत तक बने रहिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो दोस्तों में भी शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो देखिए बच्चों, पहला प्रश्न है, अरब सागर में गिरने वाली दो नदियों के नाम लिखें। तो अरब सागर में बहुत सारी नदियां गिरती है बच्चों, जैसे साबरमती हो गया, माही हो गया, नर्मदा हो गया, ताप्ती हो गया। तो यहाँ पे आप लोग कोई भी दो नदी के नाम लिख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया बच्चों नर्मदा और ताप्ती नदी। यही दो नदियों के नाम आप लोग बोर्ड परीक्षा में भी लिखिएगा बच्चों, क्योंकि ये नदियां बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि हम पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहते हैं। तो देखिए बच्चों, पृथ्वी पर अधिक मात्रा में वह अधिक क्षेत्र पर जल का विस्तार है। ऊपर से देखने पर पृथ्वी एक नीले रंग के आकाशीय पिंड के रूप में दिखाई देती है, जिसके कारण इसे नीला ग्रह कहते हैं। तो पृथ्वी पर अधिक मात्रा में जल होने के कारण अगर इसे हम अंतरिक्ष से देखते हैं बच्चों, तो यह नीला आकाशीय पिंड की तरह दिखाई देता है, इस वजह से पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है बच्चों कि भारत की अक्षांशीय व देशांतरीय विस्तार लिखें। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले हम लोग अक्षांशीय विस्तार को देखते हैं। तो भारत की जो अक्षांशीय विस्तार है बच्चों, वह 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी से लेकर के 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तक है। उसके बाद जो भारत की देशांतरीय विस्तार है बच्चों, वह अड़सठ डिग्री 7 मिनट से लेकर के संतानवे डिग्री पच्चीस, पच्चीस मिनट तक के पूर्वी देशांतर तक है बच्चों। क्लियर है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न था। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि सारगेसो सागर क्या है। तो देखिए बच्चों, उत्तरी अंटार्कटिक महासागर में 20 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा 35 डिग्री से 75 डिग्री पश्चिमी देशांतरों के मध्य चारों ओर से प्रभावित होने वाली जलधाराओं के मध्य स्थित शांत एवं स्थिर जल क्षेत्र को सारगेसो सागर के नाम से जाना है, जाना जाता है। तो अटलांटिक महासागर में जो 20 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश है बच्चों और 35 डिग्री से पच-, 75 डिग्री जो पश्चिमी देशांतर है उसके मध्य, मध्य जो प्रवाहित होती है बच्चों जलधाराएं, उसी को, उसी को शांत एवं स्थिर जलधाराओं को क्या कहते हैं, सारगेसो सागर कहते हैं। क्लियर है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि जल संभर से आप क्या समझते हैं। तो देखिए बच्चों, जल संभर उस भौगोलिक क्षेत्र को कहते हैं जहां वर्षा अथवा पिघलती हुई बर्फ पानी नदियों, न-, नहरों और नालों से हुआ करके बह करके, यहाँ पे बह करके होगा, ठीक है, बह करके एक ही स्थान पर एकत्रित हो जाते हैं, उसे क्या कहते हैं, जल संभर कहते हैं। क्लियर है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि धुआंधार प्रपात यानी कि धुआंधार जो जल प्रपात है बच्चों, वाटरफॉल है, वो किस नदी पर है। तो धुआं-, धुआंधार जल प्रपात आपका नर्मदा नदी पर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंपल न-, चंबल नदी कैसा अफवाह बनाती है। तो चंबल नदी आपका अध्यारोपित अफवाह बनाती बच्चों। उसके बाद अगला क्वेश्चन है ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम तिब्बत के मानसरोवर कैलाश पर्वत की श्रेणी से होता है बच्चों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि शिवा समुद्रम प्रपात किस नदी पर है? तो शिवा समुद्रम जो प्रपात है बच्चों वह कावेरी नदी पर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गंगा अफवाह क्षेत्र की दो नदियों के नाम लिखिए। तो गंगा अफवाह क्षेत्र की दो नदी कौन कौन से हो जाते हैं बच्चों? प्रमुख नदी आपका एक हो गया आपका गंगा नदी स्वयं और एक हो गया आपका यमुना नदी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लूनी नदी किस राज्य में बहती है? तो लूनी नदी आपका राजस्थान में बहती है। देखिए बच्चों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पहले भी आपका दो तीन वीडियो अपलोड हो चुका है, दो वीडियो, उसे भी आप लोग देख लेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, आप लोग उसे वहां से जरूर देखिएगा। उसमें भी काफी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को मैंने करवाया हुआ है, उसे भी आप लोग देख लीजिएगा। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसी वीडियो में लॉन्ग प्रश्न को करेंगे, ठीक है। तो आप लोग परेशान मत होइए कि सर आप सिर्फ शॉर्ट प्रश्नों को करवा रहे हैं, लॉन्ग प्रश्न को नहीं करवा रहे हैं। तो आगे तीन और पांच नंबर वाले भी प्रश्न आपके हैं, ठीक है। तो देखिए अगला क्वेश्चन है इसी में कि कौन सी नदी डेल्टा के स्थान पर के न, ये यहाँ पे नदमुख का बनाती है? तो नर्मदा नदी, ठीक है, ज्वार नद मुख बनाती है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी का नाम क्या है? तो दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी क्या है बच्चों? गोदावरी नदी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि कौन सी नदी गंगा प्रणाली से नहीं जुड़ी हुई? तो जो वैतरणी नदी है बच्चों वह गंगा प्रणाली से नहीं जुड़ी हुई। उसके बाद अगला क्वेश्चन है भारत में अंतःप्रवाह क्षेत्र कहाँ विस्तृत है? तो यह पश्चिमी राजस्थान में विस्तृत है। कहाँ पे? भारत में अंतःप्रवाह क्षेत्र कहाँ पे विस्तृत है बच्चों? तो यह पश्चिमी राजस्थान में विस्तृत है। उसके बाद देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन है कि सोन नर्मदा और महानदी कहाँ से निकलती है? तो सोन नर्मदा और महानदी कहाँ से निकलती है? पूर्वी घाट से निकलती है बच्चों। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भ्रांस घाटी में होकर बहने वाली नदी कौन सी है? तो नर्मदा नदी जो है बच्चों वो भ्रांस घाटी से होकर के बहने वाली नदी है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु नदी कहाँ से निकलती है? तो ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया कि सिंधु नदी जो मानसरोवर झील है बच्चों, जो तिब्बत के मानसरोवर झील है, कैलाश पर्वत, ठीक है, वहीं से यह सिंधु नदी निकलती है। क्लियर है? वहां पे आपका ब्रह्मपुत्र नदी था, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि सब देखिए ब्रह्मपुत्र नदी हो गया, सिंधु नदी हो गया आपका, गंगा नदी हो गया, सारा ये हिमालय से ही निकलता है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि समुद्री जल की लवणता क्या है? तो देखिए बच्चों लवणता या खारापन शब्द जिसका व्यवहार समुद्री जल में घुले हुए नमक की मात्रा को परिभाषित परिभाषित करने के लिए किया जाता है। एक हजार ग्राम यानी कि एक किलोग्राम में समुद्री जल में घुले हुए नमक की ग्राम में की मात्रा को ही इसके द्वारा गणना की जाती। मतलब बच्चों समुद्री जल की लवणता को हम लोग कैसे मानते हैं? मान के चलते समुद्र से हम लोग एक किलोग्राम, क्या बच्चों एक किलोग्राम हम लोग क्या किए, एक किलोग्राम हम लोग वहां से समुद्री जल को उठाए, उसमें जितना ग्राम जल होगा, उसमें जितना ग्राम नमक होगा बच्चों उसी को क्या कहेंगे, समुद्री जल की लवणता कहेंगे, ठीक है। जिसे आप लोग समझ सकते हैं समुद्री जल की औसत लवणता क्या होती है, पैंतीस प्रतिशत होती है। कितनी होती है? समुद्री जल की औसत लवणता पैंतीस प्रतिशत होती है। तो इस पैंतीस प्रतिशत का मतलब क्या हो बच्चों, एक किलोग्राम कोई भी समुद्र से अगर हम लोग जल उठाएंगे बच्चों तो वहां से क्या होगा, एक किलोग्राम अगर हम लोग कोई भी समुद्र से जल उठाएंगे तो उसमें पैंतीस ग्राम हमें नमक प्राप्त होगा, ठीक है बच्चों, क्लियर है। तो यही होती है, उसमें कितनी जल घुमी घुली रहती है वही इसकी लवणता परिभाषित करता है, ठीक है। मतलब कितनी नमक घुला हुआ रहता है, वही इसकी लवणता, समुद्री जल की लवणता परिभाषित करती है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, उड़ीसा राज्य में कौन सी झील स्थित है? तो उड़ीसा में आपका चिल्का झील स्थित है बच्चों, और यह भारत का सबसे बड़े खारे पानी का झील है, याद रखिएगा, ठीक है, यह भारत का सबसे बड़ा खारे पानी का झील है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, अफवाह से आप क्या समझते हैं? तो देखिए निर्धारित जल वाहिकाओं के माध्यम से होने वाले जल प्रवाह को क्या कहते हैं बच्चों? अफवाह कहते हैं, ठीक है। निर्धारित, यहाँ पे निर्धारित होना चाहिए कि किधर आपका जल वाहिकाएं जाएगी, किधर उसकी दिशा होगी, उसी को क्या कहेंगे? जल अफवाह कहेंगे। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि हिमालय एवं प्रायद्वीपीय नदियों में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो देखिए बच्चों मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ हिमालय एवं प्रायद्वीपीय नदियों में क्या-क्या अंतर है। तो देखिए, तो एक तरफ यहाँ पे मैंने लिख दिया बच्चों हिमालय ये पर्वत की नदियां, और एक तरफ है आपका प्रायद्वीपीय पठार की नदियां। तो देखिए बच्चों इनके उद्गम स्थल हिम नदियों से ढके हुए हिमालय पर्वत से होती है। जितने भी हिमालय पर्व ये नदियां, हिमालय नदियां जैसे गंगा, ब्रह्मपुत्र हो गया आपका, सिंधु नदी, ये सब क्या है बच्चों, ये सारा का उद्गम कहाँ से होता है? आपका हिमालय पर्वत से होता है, हिम नदियों से ढके हुए हिमालय पर्वत से ही होता है। उसके बाद इसमें जो है बच्चों इसका जो उद्गम होता है प्रायद्वीपीय पठार की नदियां, इसका उद्गम प्रायद्वीपीय पठार तथा मध्य उच्च भूमि से पर होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला इसमें जो पॉइंट है कि यह नदियां बारहमासी है जिन्हें वर्ष वर्ष पर्याप्त हिमनद तथा वर्षा के जल की प्राप्ति होती रहती है। इसमें बारह महीना इसमें पानी रहता है बच्चों, इसमें बारह महीना पानी रहता है, यह कभी भी नहीं सूखता है। जबकि ये जो नदियां हैं बच्चों आपका प्रायद्वीपीय नदियां, यह नदियां प्रायः मौसमी होती है तथा इसमें जल की मात्रा मानसूनी वर्षा पर निर्भर करती है। अगला पॉइंट है कि इन नदियों का अपवाह पूर्ववर्ती व अनुवर्ती जो मैदानी भागों में वृक्षाकार वृत्ताकार प्रति प्रतिरूप में प्रभावित होती है। जबकि जो ये प्रायद्वीपीय नदियां बच्चों, ये नदियां आपका अध्यारोपित आर्य व आयताकार प्रतिरूप में प्रभावित मिलती है। उसके बाद इसमें अगला पॉइंट है बच्चों कि यह नदियां लंबे मार्ग के साथ ही असमतल पर्वतीय भागों से गुजरती है। शीर्ष अपरदन नदी अपरदन तथा मैदानी भागों के मार्ग परिवर्तन व विसर्प निर्माण इन नदियों की प्रमुख विशेषताएं। तो ये इसकी प्रमुख विशेषताएं बच्चों। जबकि जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं, यह नदियां आपको छोटी व सुरक्षित मार्गों पर सुसंयोजित घाटियों के साथ प्रभावित होती है। क्लियर है? तो ये आपका हो गया जो आपका हिमालय नदियां हैं और प्रायद्वीपीय नदियां हैं उसके बीच अंतर। अगला क्वेश्चन है बच्चों कि प्रायद्वीपीय नदी के तीन लक्षण लिखिए। तो प्रायद्वीपीय नदी के तीन लक्षण कौन कौन से है बच्चों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यानी कि प्रायद्वीपीय नदी की तीन विशेषताओं को आपको लिखना है। तो अभी हम लोगों ने देखी हिमालय नदियां और प्रायद्वीपीय नदियों के बीच अंतर स्पष्ट किया है। तो जो अंतर एक तरफ हम लोगों ने यहाँ पे लिखा था प्रायद्वीपीय नदियां बच्चों, यही इसकी क्या हो जाएगी, यही इसकी विशेषता हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए बच्चों पहली विशेषता है कि प्रायद्वीपीय नदियां की उद्गम स्रोत कम ऊंचाई एवं हिम रहित, यानी कि जहां पे हिम नहीं हो, बर्फ नहीं हो, पहाड़ी क्षेत्र के होने के कारण इनमें वर्षा काल में ही पर्याप्त जल रहता है, जबकि शेष अवधि में जल की मात्रा बहुत ही कम रह जाती है, यानी कि इसमें सिर्फ वर्षा के समय में काफी जल रहता है, बाकी बात जो शेष अवधि होती है बच्चों, जिसे आपका हो गया शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, इसमें वहां पे क्या हो जाती है, वर्षा, मतलब इसमें जल कम हो जाती है। अगला पॉइंट है कि ये नदियां सुरक्षित मार्ग पर चलती है तथा विसर्प नहीं बनाती है, ठीक है। ये नदियां आपका एक निश्चित मार्ग में चलती है, अपनी मार्ग को नहीं बदलती है। उसके बाद अगला पॉइंट है कि इन नदियों की घाटियां चौड़ी एवं उथली होती है, ठीक है। ये आपका तीन पॉइंट हो गया। उसके बाद देखिए आर्य अफवाह प्रतिरूप से क्या आशय है, तो देखिए बच्चों अफवाह प्रतिरूप के अंतर्गत नदियां किसी भी पर्वत के उद्गम कर चारों दिशाओं में प्रभावित पाई जाती है। अमरकंटक पर्वत श्रृंखला के निकलने वहां यहाँ पे निकलने वाली नदियां आर्य प्रतिरूप कहलाती है। तो अमरकंटक से कौन कौन सी नदी निकलती है बच्चों, जैसे आपका हो गया सोन नदी हो गया, ठीक है, नर्मदा नदी हो गया, ये सब आपका अमरकंटक के पहाड़ी से निकलती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि बांगर एवं खादर में अंतर स्पष्ट करें, तो अंतर लिखिए। बहुत ही VVI क्वेश्चन है बच्चों, इसके उत्तर को देखिए, ये आपकी बोर्ड एग्जाम में फिक्स आएगा, ठीक है। देखिए बच्चों एक तरफ आपका बांगर लिख दिए बच्चों, एक तरफ खादर लिख दिए। तो बांगर किसे कहते हैं बच्चों, ये बांगर और खादर आपका जलोढ़ मृदा का ही एक प्रकार है, ठीक है। नए नए जलोढ़ मृदा को क्या कहते हैं, खादर कहते हैं, और पुराने जलोढ़ मृदा को क्या कहते हैं बच्चों, बांगर कहते हैं, ठीक है बच्चों। तो देखिए एक तरफ आपका है कि बांगर बाढ़ ये प्रदेश बाढ़ के तले से ऊंचा होता है, जबकि जो खादर होता है बच्चों, खादर प्रदेश में प्रतिवर्ष बाढ़ आते हैं, तो इसमें कम बाढ़ आता है, इसमें ज्यादा बाढ़ आता है, ठीक है। उसके बाद देखिए जो पंजाब में इसे छाया भी कहते हैं, जो बांगर मिट्टी है बच्चों, यानी कि जलोढ़ मिट्टी की जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी है बच्चों, उसे पंजाब में क्या कहते हैं, छाया कहते हैं, जबकि पंजाब में इसे इस मैदान को क्या कहते हैं, बेट कहते हैं, ठीक है। तो खादर को पंजाब में क्या कहते हैं बच्चों, बेट कहते हैं, जबकि जो आपका बांगर है बच्चों, इसमें चूना युक्त संसाधनों की अधिकता होती है, जबकि इसमें क्या होती है बच्चों, चीका मिट्टी की प्रधानता होती है खादर में। उसके बाद अगला पॉइंट है कि यह पुरानी जलोढ़ मिट्टी का बना उच्च प्रदेश होता है, जबकि यह नवीन जटो, नवीन मतलब नया जलोढ़ मिट्टी का बना उच्च प्रदेश होता है बच्चों। उसके बाद ये मतलब निम्न प्रदेश होता है, यह कृषि के लिए उपयोगी नहीं है, और यह जो आपका है बच्चों, जो खादर मिट्टी है, यह गहन कृषि के लिए उपयोगी है, ये काफी अच्छा माना जाता है, इसमें काफी ज्यादा फसल का उत्पादन होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, पोर्टोरिका खाई किस महासागर में स्थित है? तो पोर्टोरिका खाई जो आपका है बच्चों, वो अटलांटिक महासागर में स्थित है, ठीक है। उसके बाद देखिए ये अटलांटिक महासागर का आकार कैसा है, तो एस आकार का है। यही क्वेश्चन आपसे घुमा करके पूछा जा सकता है कि किस महासागर का आकार एस आकार का है, तो अटलांटिक महासागर का, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि टोंगा खाई किस महासागर में स्थित है, तो टोंगा खाई आपका प्रशांत महासागर में स्थित है बच्चों, क्लियर है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि महासागरीय जल की तापमान को प्रभावित करने वाले दो कारक कौन से हैं, तो एक आपका अक्षांश है बच्चों और एक है आपका सागर जल की विशिष्टता। ये आपके दो कारण है बच्चों, दो कारक हैं जो महासागरीय जल की तापमान को प्रभावित करते हैं। उसके बाद है बायोम क्या है, तो देखिए बच्चों किसी भौगोलिक क्षेत्र के समस्त पारिस्थितिक तंत्र एक साथ मिलकर के और एक और भी बड़ी इकाई का निर्माण करते हैं, जिसे क्या कहते हैं, बायोम कहते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि सूर्य ताप सबसे अधिक कहाँ होती है? तो सूर्य ताप कब सबसे अधिक कहाँ होती है? विषुवत रेखा के निकट होता है बच्चों। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि सागर जल की औसत लवणता क्या होती है? तो सागर जल की औसत लवणता क्या होता है बच्चों? पैंतीस प्रतिशत होता है। अगला क्वेश्चन है कि समुद्री जल में सोडियम क्लोराइड की मात्रा क्या है? तो अठहत्तर प्रतिशत है बच्चों सोडियम क्लोराइड की मात्रा समुद्री जल में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समुद्री जल की लवणता की भिन्नता को कौन से कारण है? तो समुद्री जल की जो मतलब भिन्न भिन्न पाया जाता है, कहीं पे चालीस प्रतिशत लवण पाया जाता है बच्चों कोई भी समुद्र में, कहीं पे पैंतीस प्रतिशत, कहीं पे तीस प्रतिशत, ठीक है। तो ये भिन्नता की क्या क्या कारण है? तो इसका कारण है बच्चों वाष्पीकरण, हवाएं, समुद्री धाराएं एवं स्वच्छ जल की आपूर्ति, ये सब क्या है बच्चों, इसकी भिन्नता का कारण है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि विश्व में सबसे अधिक खारा सागर कौन सा है? तो सागर का अगर बात करें तो मृत सागर हो जाएगा, जो दो सौ अड़तीस प्रतिशत खारा है बच्चों। अगर एक किलो हम लोग वहां पे जल निकालेंगे, एक किलो वहां से, तो दो सौ अड़तीस ग्राम उसमें से क्या मिलेगा बच्चों, नमक मिलेगा, लवण मिलेगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, वान झील जिसकी लवणता तीन सौ तीस प्रतिशत है वो कहाँ पे स्थित है? तो यह टर्की में, ठीक है। तो ये वान झील है बच्चों, झील है, ठीक है। झील में यह सबसे ज्यादा लवणता है इसकी तीन सौ तीस प्रतिशत। अगर अगर बात करें सागर की तो मृत सागर हो जाएगी दो सौ अड़तीस प्रतिशत, ठीक है। तो कंफ्यूज मत करना, अगर वहां पे सबसे बड़ी खारे पानी का सागर पूछे तो सबसे खारा पानी का सागर पूछे तो मृत सागर हो जाएगा, और झील पूछे तो वान झील हो जाएगा, ठीक है। वान झील कहाँ पे स्थित है? टर्की में। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की लंबी तट रेखा का क्या प्रभाव है? देखिए बच्चों, भारत के संपूर्ण तट रेखा द्वीपीय समूह द्वीपीय समूह सहित कितना है? पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छह किलोमीटर है। देश की बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर के रूप में लंबी तटरेखा समुद्री आयात यातायात और पर्यावरणीय दृष्टि से लाभदायक है। लंबी तटरेखा जहां एक एक और समस्त समस्त जल यातायात प्रदान करती है, वहीं समुद्री संसाधन प्रदान करने की स्थानीय जलवायु की दृष्टि से भी लाभप्रद है। तो इस प्रकार से क्या कर सकते हैं, यातायात से भी काफी होता है, पर्यावरणीय पर्यावरणीय दृष्टि से भी काफी फायदा है बच्चों, ठीक है। तो टोटल कितनी है ये द्वीपों को लेकर के पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर, ठीक है बच्चों, इसे आप लोग याद रखिएगा, क्वेश्चन आएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत की आकृति एवं विस्तार को संक्षिप्त रूप में समझाइए। तो देखिए बच्चों, भारत की आकृति ये चतुर्थकोशीय है। कैसा है? चतुर्थकोशीय आकृति है, जो केवल दक्षिणी भागों को छोड़ करके अन्य भागों की ओर से प्राकृतिक द्वारा इतनी अच्छी तरह से परिसीमित है जितना संभवतः विश्व का कोई भी अन्य देश नहीं हो। भारत के पश्चिमी भारत के दक्षिण एशिया में हिंद महासागर, दक्षिण एशिया में हिंद महासागर के शीर्ष पर अवस्थित है। पूर्वी गोलार्ध में भारत की केंद्रीय स्थिति है, ठीक है। भारत की मुख्य भूमि मुख्य भूमि उत्तर में जम्मू कश्मीर व लद्दाख से लेकर के दक्षिण में कन्याकुमारी तक विस्तृत है। तो इसे आप लोग पॉइंट करके भी लिख सकते हैं कि पहला पॉइंट इस तरह से दे दीजिए कि भारत की आकृति किससे है, चतुर्थ चतुर्थकोशीय है, ठीक है। दूसरा कि जो केवल दक्षिणी भागों से छोड़ करके अन्य भागों में इतनी अच्छी तरह से परिसीमित है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे तीसरा पॉइंट आप लोग दे दीजिए कि दक्षिणी एशिया के हिंद महासागर के शीर्ष पर अवस्थित है और पूर्वी गोलार्ध की केंद्रीय स्थिति पर स्थित है, ठीक है। इस प्रकार से पॉइंट देकर के तीन चार पॉइंट आप लोग बना सकते हैं इससे, ठीक है बच्चों।
अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत को मानसूनी जलवायु का देश क्यों कहा गया है? तो भारत को मानसूनी जलवायु का देश क्यों कहा गया है? देखिए बच्चों, भारत मानसूनी जलवायु का देश है क्योंकि भारत पर वर्ष भर मानसूनी पवनें का प्रभाव रहता है। भारत की जलवायु को मानसूनी जलवायु कहा जाता है। हमारे देश पर उष्णकटिबंधीय मानसूनी पवनों का विशेष प्रभाव पड़ा है। कर्क रेखा भारत के मध्य से होकर के गुजरती है। भारत का दक्षिणी भाग उष्णकटिबंधीय में तथा उत्तरी भाग शीतोष्ण कटिबंधीय में पड़ता है। वर्ष में अधिकांश समय में गर्मी अधिक पड़ने के कारण यहाँ की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु कहा जाता है। ठीक है, तो कहा अधिकांश जो गर्मी पड़ती है बच्चों, इस वजह से यहाँ पे जो इस वजह से कहा कि जो जलवायु है वो किसी जलवायु कहा जाता है, तो उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु कहा जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया भारतीय जलवायु को, भारत को मानसूनी जलवायु का देश क्यों कहा जाता है, आप लोगों ने समझ लिया। उसके बाद देखिए ताप प्रवणता, ताप प्रवणता क्या है? देखिए बच्चों, महासागर के सतही जल एवं गहरी परतों के मध्य स्थित क्षेत्र जो सागरीय तल से 100 से 400 मीटर नीचे से प्रारंभ होती है तथा कई सौ मीटर तक जाती है, इसे सीमा क्षेत्र होता है जहां तापमान में तीव्र गिरावट आती है तथा ताप प्रवणता थर्मोक्लाइन के नाम से जाना जाता है। इसी को क्या कहा जाता है बच्चों? ताप प्रवणता अथवा थर्मोक्लाइन को के नाम से इसे जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि खाद्य जाल यानी कि फूड वेब से आप क्या समझते हैं, उदाहरण सहित बताइए। तो देखिए बच्चों, जो खाद्य श्रृंखलाएं एक दूसरे के संयुक्त होती है, प्रजातियों प्रजातियों की इस प्रकार से जुड़े होने के खाद्य जाल को की संज्ञा दी गई। उदाहरणतः एक चूहा जो अन्न पर निर्भर करता है वह अनेक द्वितीयक उपभोक्ताओं का भोजन है। ठीक है, चूहा देखिए आप क्या है, शाकाहारी खाता है, भोजन खाता है। ठीक है, और ये जो चूहा है बच्चों वो अन्य जो जीव है, जैसे आपका हो गया बिल्ली, एक बिल्ली का द्वितीयक द्वितीयक उपभोक्ता का भी भोजन है। ठीक है, और तृतीयक मांसाहारी अनेक जीवधारियों जैसे जीवों अपने भोजन की पूर्ति करते हैं। इस प्रकार के प्रत्येक मांसाहारी जीव एक से एक, एक से अधिक प्रकार पर शिकार पर आश्रित होते हैं। क्लियर है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है बच्चों आपका बयालीस नंबर का कि पारिस्थितिक संतुलन क्या है, इसके असंतुलन के रोकने के महत्वपूर्ण उपायों को चर्चा करें। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। देखिए कि पारिस्थितिक असंतुलन पर्यावरण में विभिन्न प्रकार के जीव जंतु, पेड़ पौधे, मनुष्य के आपस में प्रतिस्पर्धा एवं सहयोग की पारिस्थितिक संतुलन कहा जाता है। इसके असंतुलन को रोकने के विभिन्न महत्वपूर्ण उपाय हैं। पहला है आपका कि जीव जंतु एवं पेड़ पौधों का संरक्षण हो। ठीक है, उसके बाद जैव विविधता वाले क्षेत्रों, जैव विविधता वाले क्षेत्र में प्रतिबंध लगाया जाए, जीव जंतु एवं पेड़ पौधों के मूल आवास का संरक्षण एवं प्रतिबंध हो। ठीक है, उसके बाद वन एवं वन एवं वन्य जीव संरक्षण कानून का पालन हो एवं वृक्षारोपण हो। इससे हम लोग क्या कर सकते हैं बच्चों, जो आपकी जीव तो कह सकते हैं पर्यावरण जो आपका है पारिस्थितिक असंतुलन, इसको रोक रोक सकते हैं। उसके बाद नदियों के एक इन्हीं पांच महत्व को लिखे। तो नदियों के पांच महत्व क्या क्या है बच्चों, इसमें हम लोग मछली पालन कर सकते हैं, पेयजल की आपूर्ति कर सकते हैं, इससे सभ्यता का विकास कर सकते हैं, सिंचाई की सुविधा इससे उपलब्ध हो जाती है, इससे जल विद्युत का उत्पादन कर सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन कि भारतीय जलवायु की मुख्य विशेषताओं का वर्णन करें। तो भारतीय जलवायु की निम्नलिखित मुख्य विशेषताएं हैं बच्चों। पहला आपका है कि भारतीय जलवायु सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि भारत में हर तरह के मौसम पाया जाता है, जैसे सर्दी, गर्मी, बरसात, वसंत ऋतु आदि, ठीक है।
जैसे आप ऑस्ट्रेलिया चल जाइए ना बच्चों, वहाँ पे सिर्फ आपको गर्मी मिलेगा, ठंडा वहाँ पे मिलता ही नहीं। तो भारत की एक सबसे खासियत है भारतीय जलवायु की कि इसमें प्रत्येक प्रकार की जो आपकी है बच्चों ये मौसम पाए जाते हैं, जैसे सर्दी, गर्मी, बरसात, वसंत ऋतु सारा, ठीक है। उसके बाद है अगला कि भारत में हर तरह के वन पाए जाते हैं, जैसे अर्थ जिस जैसे कि अर्थ पर पर्णपाती वन हो गया, पूर्ण परवादी यहाँ पे अर्ध होगा, ठीक है, अर्ध पर्णपाती वन हो गया, पूर्ण पर पूर्णपाती वन हो गया, ठीक है। भारत में रेगिस्तान भी पाए जाते हैं। अगला पॉइंट है कि भारत में कि मैं रामपुर चोपरांजी जैसे शहर में पाए जाते हैं, जहाँ पे 24 घंटे बारिश होती है, तथा जैसलमेर जैसे राजस्थान रेगिस्तान भी है जहाँ पे रेत ही रेत दिखाई देता है। तो देखिए सभी तरह से मिल करके हमारा भारत की जलवायु बच्चों रे, रेत भी है, 24 घंटे बारिश होने वाली जगह भी है, जैसे रामपुर हो गया, चेरापूंजी हो गया, ठीक है। यहाँ पे क्या होती है, 24 घंटे बारिश होती रहती है। तो ये हो गया आपकी भारतीय जलवायु की विशेषताएं बच्चों, क्लियर है। एक और क्वेश्चन है, उसे भी आप लोग देख लीजिए। देखिए बच्चों कि शुष्क मृदाओं की विशेषताएं लिखें। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है बच्चों, और यहाँ से आपके बोर्ड एग्जाम में फिक्स एक प्रश्न आएगा, ठीक है। लाल मृदा, काली मृदा, और मैंने आपको जलोढ़ मृदा पहले करवा दिया था पिछले वीडियो में, इसे आप लोग देख लीजिए, नहीं देखे तो कोई बात नहीं, उसे भी आप लोग देख लीजिए। यहाँ पे मैं शुष्क मृदा के बारे में करा दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए इन मृदाओं की रंग लाल से होकर के किशमिशी किशमिशी तक होता है, ठीक है। ये मिट्टियाँ बालू प्रधान होती है, इसमें बालू काफी मात्रा में होता है, जिससे बालू के मोटे मोटे कण मिलते हैं। इसमें अत्यधिक मात्रा में ये अत्यधिक मात्रा में घुलनशील नमक होता है जो जल में शीघ्र ही घुल जाते हैं। इसमें अत्यधिक मात्रा में क्या होता है, घुलनशील नमक होता है। अगला पॉइंट है कि जीवांश तथा नाइट्रोजन की कमी होती है, जबकि फॉस्फेट सामान्य मात्रा में होता है। इसमें क्या होता है बच्चों, जो नाइट्रोजन होता है बच्चों तथा और जीवांश की कमी होती है, और फॉस्फेट जो होता है वो काफी मात्रा में होता है। अगला पॉइंट है कि इन मिट्टियों में नीचे की ओर से चूने की मात्रा बढ़ती है, जिससे मिट्टी के निचले स्तर स्तरों की कंकड़ों की परतें मिलती है बच्चों, क्लियर है। उसके बाद जो छठा पॉइंट है कि जीवांश तथा जैव पदार्थ न्यून मात्रा में मिलने के कारण यह मृदाएं अनुर्वरक है, ठीक है बच्चों, क्लियर है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया बच्चों। एक वीडियो हो सकता है और अपलोड करें, एक बार आप लोग चैनल पे विजिट कर लें, नोटिफिकेशन अगर आपके तक नहीं पहुंचा तो आप लोग चैनल पे विजिट कर लेंगे नौ बजे तक, ठीक है। उसमें भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा देंगे, क्योंकि अभी भी आपके पास काफी समय है बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।